नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर स्वागत है। मैं चंद्र सिंह आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर अभिवादन करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आपको पता है, अर्द्धवार्षिक परीक्षा कल से शुरू होने जा रही है, Half Yearly Examination 2021। और कक्षा 10 का हम पढ़ेंगे आज इंग्लिश का प्रश्न पत्र। प्यारे विद्यार्थियों, ये 48 अंकों का आएगा। अब ये 48 अंकों का क्या मामला है, देखो आपका पहला टेस्ट 20 अंक का हुआ था, दूसरा भी 20 अंक का हुआ था और ये हो गया 48 का, कुल मिला के हो गए 88 और 12 अंक का आपका हो जाएगा होमवर्क। तो ये सारा 100 नंबरों का हो गया। अब ये 100 का हो गया तो इसमें से आपके संतराक भेजे जाएंगे, ठीक है ना, 100 में से आपके संतराक भेजे जाएंगे। अब जैसे मान लो आपके 100 में से 100 आए तो आपके 20 भेज दिए जाएंगे, जो सत्राक भेजे जाते हैं 80 का आगे अर्धवार्षिक का, वार्षिक का बोर्ड का पेपर होगा उसमें। अगर आपके 95 आए हैं तो आपके 19 भेजे जाएंगे, अगर आपके 90 आए हैं तो 18 भेजे जाएंगे। तो ये आधार रहेगा। समय न गंवाकर हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे का निशान दबाकर आप ऑल बटन पर क्लिक करके अन्य साथियों के साथ शेयर कर दीजिए। समय ध्यान रखना आपका 2 घंटे 45 मिनट का ही समय है। सबसे पहले आप रोल नंबर लिखें, सभी प्रश्न करने अनिवार्य है। 3 नंबर पर क्या कहा गया है, प्रत्येक प्रश्न आपकी बुक से ही लिया गया है और जिस जिस प्रश्न में जितने भाग है वो एक साथ आप करें। बढ़ते हैं आगे। सेक्शन ए आ गया आपका और सेक्शन ए में क्या लिखा हुआ है, Read the following passage and answer the questions. Passage पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो देखो ये लंबा चौड़ा पैसेज है, आप इसको पढ़ लीजिए स्क्रीनशॉट लेके। देखिए यहाँ से यहाँ तक इतना ही है वैसे, इसका स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लीजिए। अब नीचे दिए गए प्रश्न हैं उनके भी आप उत्तर दे दीजिए। ध्यान रहे ये प्रश्न कैसे हैं, मैंने पैसेज को पढ़ा नहीं है, बाकी आप पढ़ लेना। देखो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न आएंगे यहाँ पर। देखो it is distant dream for all of, इसमें से कौन सा है, ये है, ये है, ये है, ये चारों में से कौन सा है। तो ऐसे ही प्रश्न, जैसे मान लो सी है तो सी लिख दो, बी है तो ब्रैकेट में बी लिख दो, डी है तो डी लिख दो, आप कर सकते हैं। तो पैसेज को ज़्यादा समझाने की आवश्यकता नहीं है, आप कर ही सकते हैं। ये देखो दूसरा प्रश्न ये है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो।
उसके बाद तीसरा प्रश्न ये है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। उसके बाद चौथा प्रश्न ये रहा। चौथा प्रश्न देखो कैसा है। चौथा प्रश्न में ये रिगिस्तान दे रखे हैं, इन दोनों में से कोई थॉर्न्स आर एन इंटीग्रल या outer part of a rose plant, तो ये इस रिगिस्तान दोनों में से कौन सा आएगा यहाँ पर आप भर दीजिए। फिर देखो पांचवा प्रश्न, write the answer of the following, what is the pure peace, शुद्ध शांति क्या है, what does the peaceful mind need safely, यानी एक शांतिजनक मस्तिष्क को किस सुरक्षा की आवश्यकता है। तो ये आप प्रश्न कर सकते हैं, पहला पैसेज है आपका। इसके बाद ये देखो दूसरा पैसेज भी है, read the following passage and answer the question. मैं कुछ ग्रामर के प्रश्न आपको बता दूंगा, उनके उत्तर बता दूंगा, ये बाकी आप कर ही लेना। ये देखो यहाँ तक पैसेज है आपका, ये पैसेज इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका विस्तृत अध्ययन कर लीजिए आप। उसके बाद जो नीचे दिए गए प्रश्न, अच्छा थोड़ा ये और रहा, इसको भी आप पढ़ लीजिए और फिर आप आगे बढ़िए। अब प्रश्न है, वैसे ही ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है बच्चों। Our forefathers took pride in scholarship, spirit of sacrifice, welfare other of the, इनमें से कौन सा जो भी है यहाँ ब्रैकेट में लिख दीजिए। आगे देखो दूसरा प्रश्न, how does we feel our neighbours today, तो इसमें भी आप कर सकते हैं, जो भी हो आपका उत्तर है वो आप ब्रैकेट में लिख देना। तीसरा प्रश्न है, ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप है, happiness lies within the Rajasthan of the individual, इनमें से कोई भी उत्तर आप कर दीजिए। आगे प्रश्न है, उनके उत्तर मैं जरूर बताऊंगा कुछ एक के, मुझे कोई अध्यापक है अंग्रेजी के, उन्होंने बताए हैं। अब ये देखो चौथा प्रश्न है, जो भी उत्तर है यहाँ ब्रैकेट में कर दीजिएगा। पांचवा प्रश्न है, इसका भी ऐसा ही फॉर्मेट है, can not be found in nuclear family of the day, tension, bond of love, stress, all, इनमें से कौन सा है। अब देखो छठा प्रश्न में ये दो रेगिस्तान दे रखे हैं, छठे में क्या दे रखे हैं, दो रेगिस्तान दे रखे हैं, तो ये आप कर सकते हैं। द फैमिली प्रोवाइडेड, ये आप ऊपर पैसेज में देखकर करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर पूछा है सिमिलर वर्ड, क्या पूछा है, सिमिलर वर्ड यानी पर्यायवाची। डेवलप का क्या है, एंसेस्टर का क्या है, पूर्वज का। तो एंसेस्टर का तो मुझे पता है फोर फादर होता है ना, आपने ऊपर आया ना फोर फादर, एंसेस्टर का क्या होता है, फोर फादर होता है।
फोर फादर एंसेस्टर का हो जाएगा, ठीक है। अब आगे देखो ग्रामर वाला भाग देखिए, ग्रामर के कुछ प्रश्न मैं आपको बता दूंगा, मुझे जितने प्रश्न गुरुजी ने बताए हैं उतने आपको मैं बता दूंगा। Choose the correct form of the verb, correct form बननी है। देखो I read a very interesting story now, now अब पढ़ रहा हूँ, तो ये सर कह रहे हैं कि नाउ है वो प्रेजेंट कंटिन्यू की एडवर्ब है, और प्रेजेंट कंटिन्यू की एडवर्ब है उसमें is am are plus first form में I N G आएगा, तो आई के साथ क्या आएगा, एम प्लस I N G यानी बी होगा, इसमें क्या होगा, बी होगा। दूसरा देखो she write hundred poem so far, अब तक उसने हंड्रेड पोएम लिख लिए, अब तक लिख लिए। देखो सो फार है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की एडवर्ब से, अब प्रेजेंट परफेक्ट की एडवर्बियल से है तो इसमें होता है हैज या have plus verb की थर्ड फॉर्म, तो सी के साथ क्या आएगा, हैज, तो हैज किसमें, ये देखो डी के अंदर है, तो इसका उत्तर क्या हो गया, डी। एकदम करेक्ट बताया उन सर ने, ये गवर्नमेंट लगे हुए अध्यापक हैं, उन्होंने ये उत्तर बताए हैं ग्रामर के पैसेज का कि मैं मेरे पास पढ़ने के लिए टाइम नहीं है पैसेज, क्योंकि अर्द्धवार्षिक परीक्षा चल रही थी तो सर ने बताया नहीं। देखो प्रश्न नंबर तीन के he get a prize ten days ago, तो सर कह रहे थे कि एगो जो वर्ड है आपका ये पास्ट टेंस के अंदर है, पास्ट टेंस के अंदर आता है। अब पास्ट टेंस के अंदर देखेंगे तो या तो वर्ब की सेकंड फॉर्म होगी, या हेड थर्ड होगी, या वॉज वर प्लस फर्स्ट में I N G. हालांकि ये पास्ट सिंपल का होता है, तो पास्ट सिंपल में या तो डिड प्लस फर्स्ट फॉर्म या फिर गोट सेकंड फॉर्म, तो देखो गोट आ जाएगी ए, ठीक है ना। और ये तो लगती नहीं है, ये तो यहाँ पर यूज ही नहीं होगी उस टेंस के अंदर, कहीं पर यूज नहीं होती है, ठीक है ना। ये फ्यूचर के अंदर यूज होती है, प्रेजेंट के अंदर, प्रेजेंट के अंदर, ठीक है। तो तीसरे के अंदर क्या आ गया प्यारे विद्यार्थियों, तीसरा प्रश्न है, वहां पर आपको मिल गया गॉट ए। चौथा, ये देखो, ये आप सही मानना एकदम सही, क्योंकि इंग्लिश के लेक्चरर है सर गवर्नमेंट स्कूल के अंदर, उन्होंने बताया है, काफ़ी सालों का उनके पास अनुभव है। चौथा, Rohit learn English for five years, Rohit है वो पाँच वर्षों से अंग्रेजी सीख रहा है। देखो प्यारे बच्चों, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यू टेंस का है, उसमें क्या होता है, हैज या have been plus I N G, एक वचन के साथ हैज और बहुवचन में है, तो रोहित के साथ हैज आएगा। अब हैज किसमें, ये देखो सी एक में ही है, तो आपका ये उत्तर सी है। ये जो चार प्रश्न है, चारों के चारों हंड्रेड परसेंट सही है, ग्रामर के प्रश्न है। अब आगे देखो बच्चों, चौथा, change the following sentence into indirect speech, ये भी सर ने मुझे बताया है। My friend said to me do you live in this house. देखो इसमें ये प्रश्नवाचक है, तो सर ने कहा कि my friend का तो my friend लिख दो, my friend, और सेड टू को बदल दो आस्कड में, सेड टू को किसमें बदल दो, आस्कड में, और मी का मी लिख दो। अब जोड़ने के लिए इसको इफ लगाना पड़ेगा, क्या लगाना पड़ेगा आपको, इफ लगाना पड़ेगा, या फिर आप वेदर लगा सकते हैं।
अब जो ये वाक्य है प्रश्नवाचक, इसको क्या बनाना है, इसको साधारण बनाना है। तो यू को पहले लेके आएंगे और सहायक क्रिया को बाद में रख देंगे। तो यू को पहले लेके आएंगे तो यू सेकंड पर्सन है, मी के अनुसार बदलेगा, किस में बदलेगा, आई में, तो आई हो गया। अब देखो डू प्लस फर्स्ट फॉर्म है, इसको बदलेंगे हम सेकंड फॉर्म में, तो हो जाएगा लिवर्ड। क्या हो जाएगा, लिवर्ड। और दिस को बदल, इनका इन, दिस को बदल देंगे दैट में, और हाउस का हाउस। गौर से देखो, my friend asked me if I lived in that house, एकदम सही प्रश्न है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ये उत्तर आप कर लेना। अब देखो आगे दूसरा है, he said to me please bring me a glass of water. तो इन्होंने कहा है कि ये एक इंपेरेटिव सेंटेंस है, इसमें प्लीज वाले में क्या होता है, सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदलते हैं। देखो पहले ही है, ही का क्या लिख देंगे हम, ही लिख देंगे, ठीक है। और सेड टू को किसमें बदल देंगे, रिक्वेस्टेड में, R E Q U E S T E D, और मी का मी। अब देखो इस वाक्य को जोड़ने के लिए हमें टू का प्रयोग करना पड़ता है, किसका करना पड़ता है, टू का। अब सर ने कहा है कि प्लीज को हटा देंगे और टू के आगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा देंगे, तो ये ब्रिंग है वो आगे लग जाएगी, B R I N G bring, ठीक है। मी फर्स्ट पर्सन है जो ऑब्जेक्ट नहीं सब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, तो ही के अनुसार, तो मी ऑब्जेक्ट है तो ही का मी ऑब्जेक्ट हिम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा, ठीक है। ए ग्लास ऑफ वाटर जो का तो लिख दो, ए ग्लास ऑफ वाटर जो का तो लिख दो। अब देखो इसको क्या है कि he requested me to bring him a glass of water, ये नई बात ये कि रिक्वेस्टेड में बदलना है और जोड़ने के लिए टू का प्रयोग करना है, ठीक है। ये सर ने बताया है। ये दोनों डायरेक्ट इनडायरेक्ट के हैं, आपने रिपोर्टेड स्पीच पढ़ी होगी, वहां से उठाए गए हैं। चौथा प्रश्न। अब देखो हम पांचवें प्रश्न की बात करते हैं। पांचवें प्रश्न में क्या है कि combine the following pairs of the sentence, नीचे दिए गए जो वाक्य है उनको जोड़िए, दो वाक्य उनको जोड़ना है। देखो the boy is my friend, लड़का मेरा दोस्त है, यू मेट हिम, तुम उससे मिले थे। देखो पहले दो बॉय आ जाएगा, द बॉय, द बॉय, पहले वाक्य का द बॉय आ गया, ठीक है। अब ये आपको वोम बीच में लगाना है, द बॉय वोम, लड़का जिसे यू मेट तुम मिले थे, यू मेट। देखो ये द बॉय लगा दिया आपने, फिर वोम लगा दिया और फिर यू मेट तुम मिले थे। अब हिम नहीं हटा दोगे क्योंकि वोम आ गया, हिम का मतलब लड़का, वोम जिसे यू मेट तुम मिले थे, इज माई फ्रेंड, तो आगे लगा दो इज माई फ्रेंड। ध्यान से देखो एकदम सही वाक्य है, अंग्रेजी के लेक्चरर के द्वारा बताए गए हैं, उन गुरुजी ने बताया कि द बॉय वोम जिसे यू मेट तुम मिले थे, लड़का जिससे तुम मिले थे वो मेरा दोस्त है, इज माई फ्रेंड, इस प्रकार से।
उसके बाद देखो दूसरा, वी नो हम जानते हैं lot of boys they play here, कि वी नोज हम, वी नो हम जानते हैं ए लॉट ऑफ बॉयज, बहुत सारे लड़कों को, दे प्ले here, वे वहाँ यहाँ खेलते हैं। देखो यहाँ बीच में लगाना है, सर ने कहा है कि पहले पूरा वाक्य लिख दो, जैसे आप ऐसे लिख दो we know a lot of boys और इसके बाद लिख दो हु, ठीक है, और फिर अगला वाक्य लिख दो। अब देखो अगला वाक्य में क्या, देखो ये जो हु है ना सब्जेक्ट की जगह आ गया, तो आपको दे हटा देना है, हु प्ले here, यानी यहाँ जो खेलते हैं उन हम बहुत सारे लड़कों को जानते हैं। तो ये सर ने बताया है। तो प्यारे विद्यार्थियों ये आप वाक्य कर लेना कि वी नो हम जानते हैं ए लॉट ऑफ बॉयज, पहला वाक्य पूरा लिखो, फिर हु लिखो, अगले वाक्य का सब्जेक्ट हटा दो क्योंकि हु सब्जेक्ट का काम कर रहा है, प्ले ईयर कर दो। अब देखो छठा सेंटेंस, छठे का पहला भाग देखिए आप, छठे का पहला भाग, छठा पूछा क्या है, पैसिव वॉइस बनाना है। क्या बनाना है प्यारे विद्यार्थियों, आपको पैसिव वॉइस बनाना है, ठीक है। स्टॉप मेकिंग ए नॉइस, शोर करना बंद करो। स्टॉप मेकिंग ए नॉइस, शोर करना बंद करो। तो देखो इसको आप किस प्रकार से लिख सकते हैं, स्टॉप मेकिंग ए नॉइस, इसमें ऑब्जेक्ट है, वर्ब है आपकी स्टॉप और ऑब्जेक्ट है मेकिंग ए नॉइस, शोर करना। तो इसको आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, सर ने बताया इसके दो तरीके होते हैं। या तो आप कर सकते हैं कि यू आर ऑर्डर्ड, आपको आदेश दिया जाता है, यू आर ऑर्डर्ड, आपको आदेश दिया जाता है टू, आगे ये ज्यों का त्यों लगा दो, स्टॉप मेकिंग ए नॉइस, ठीक है। You are ordered to stop making a noise, you are ordered to लगाना है, फिर आपको पूरा पूरा वाक्य उतार दो। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका आपको बताता हूं जो सर ने बताया है। अब आप सोच रहे होंगे कि मेरे, मेरे को इतना याद कैसे है, भी मेरे को लिख के दिए ना, तो मेरे पास पेपर पड़ा है। और फिर देखो दूसरा तरीका सर ने बताया कि ये वर्ब है और मेकिंग ए नॉइस ये ऑब्जेक्ट है। तो इसमें क्या करते हैं, पहले हम लेट लगाते हैं। क्या लगाते हैं, लेट लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद हम ऑब्जेक्ट लगाते हैं, तो ऑब्जेक्ट ये आ गया making a noise, let making a noise हो गया, ठीक है। और फिर उसके बाद हम बी लगाते हैं और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो स्टॉप की थर्ड फॉर्म हो जाएगी स्टॉपर्ड, क्या हो जाएगी? स्टॉपर्ड। तो क्या वाक्य है? Let making a noise be stopped, let making a noise be stopped, let making a noise. ये बेहतर बताया सर ने कि ये लिख देना, ये बिल्कुल सही है, हालांकि वो भी सही है, दो तरीके हैं इसके, लेकिन ज़्यादातर ये प्रचलन में। लेट, देखो कोई भी वाक्य वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू हो रहा है तो उसमें हम क्या करते हैं, लेट से बनाते हैं, पहले लेट लगा देते हैं और फिर ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट इसमें मेकिंग ए नॉइस है तो मेकिंग ए नॉइस लिख दिया आपने, फिर बी लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म। यदि ये डू नॉट वाला होता ना तो बी के बाद नोट और आ जाता, बी के बाद क्या आ जाता, नोट, ये बताया, ठीक है। अब देखो सातवां प्रश्न, frame question to get the following answer. इसका आंसर बनाना है कि yes I took your book, yes I took your book, हाँ मैंने पुस्तक ली थी। तो अब देखो इसमें कैसे होता है, अब आपको प्रश्न बनाना, देखो ये उत्तर तो पहले से दे रखा है, आपको प्रश्न बनाना है कि हाँ मैंने तुम्हारी पुस्तक ली थी, हाँ मैंने तुम्हारी पुस्तक ली। तो इस बंदे ने क्या पूछा था कि क्या तुमने मेरी पुस्तक ली थी, क्या तुमने मेरी पुस्तक ली थी, तो ये पास्ट टेंस हो गया। देखो टुक के आधार पर पास्ट टेंस हो गया, क्या तुमने मेरी पुस्तक ली थी, तो वो डिड से शुरू होगा। किससे शुरू होगा आपका वाक्य? डिड से, एकदम सही है, एक ही तरीका होगा। डिड क्या, यू तुमने, टेक ली थी माई बुक, ये आपको करना है। ये वाक्य पूछा था ऊपर वाला, अच्छा कट गया ना, दोबारा देखो कि did you take my book, ठीक है। डिड क्या यू तुमने टेक ली थी, माई बुक मेरी पुस्तक ली थी, तो इसने कहा yes I took your book. देखो क्या तुमने मेरी पुस्तक ली थी, किसी व्यक्ति से पूछा गया तो उसने कहा हाँ आप, मैंने आपकी पुस्तक ली थी, या वो कहता था नो, तो डिड यू टेक ही इसका उत्तर आएगा प्यारे विद्यार्थियों। फ्रेमिंग क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब देखो ये हो गया। अब नीचे add question to the tag the statement given below, tag वाले प्रश्न है, ठीक है ना। अब टैग वाले प्रश्न जैसे प्लीज कीप क्वाइट, कृपया शांत हो जाओ, ठीक है। तो इसमें आपको बनाना है सेल या विल से, विल से, तो विल यू, विल यू ऐसा बन जाएगा। क्या बन जाएगा? विल यू बन जाएगा इसका टैग क्वेश्चन। हालांकि ये कट सा गया था, बताया तो था सर ने। अब देखो नौवां प्रश्न, शानदार प्रश्न है।
इसमें आपको वाइल और वहन में से किसी का एक का प्रयोग करना है। इट वाज रेनिंग, वर्षा हो रही थी, I was ploughing the field, वर्षा हो रही थी मैं हल जोत रहा था, जबकि वर्षा हो रही थी और मैं हल जो रहा था, या जब वर्षा हो रही थी मैं हल जोत रहा था, कि वहन जब इट वाज रेनिंग वर्षा हो रही थी, I was ploughing the field, तो इसमें वहन आएगा। क्या आएगा कि वहन इट वाज रेनिंग, जब वर्षा हो रही थी, I was ploughing the field में हल जोत रहा था। हालाँकि दोनों का एक सा अर्थ होता है, हालाँकि वाइल यहाँ आता कि इट वाज रेनिंग वर्षा हो रही थी, जबकि वाइल बीच में आता I was ploughing the field. दूसरा देखो, ही मेड ऑल एफर्ट्स, उसने संपूर्ण प्रयास किए, he could not find his purse, उसने सारा प्रयास किया, he could not find his purse, उसे पर्स नहीं मिला, यानी फिर भी उसे पर्स नहीं मिला। तो फिर भी के लिए क्या लगाते हैं आप, यट। क्या लगाते हैं, यट। कि ही मेड ऑल एफर्ट्स, उसने बहुत प्रयास किया फिर भी उसे अपना पर्स नहीं मिला। अब देखो तीसरा, Archit Archita are teachers in this school. देखो अब यहाँ पर आर दे रखा है तो इसका मतलब ये बहुवचन है, बहुवचन होगा तो ये रही, ये दोनों जोड़े जाएँगे, जोड़े जाएँगे तो आपको किसका प्रयोग करना है, एंड का करना है, ठीक है ना। अगर आप और का कर देंगे तो अर्चित और Archita is teacher in this school तो होता है। हालाँकि ये देखो आर और टीचर्स क्या है, बहुवचन है, तो एंड से वाक्य जुड़ेगा, Archit and Archita are teachers in this school, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये ग्रामर के प्रश्न है प्यारे विद्यार्थियों और स्कूल लेक्चरर के द्वारा हल किए गए हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई गड़बड़ वाली बात नहीं है। अब ये प्रश्न है जो प्रश्न सर ने हमें नहीं बताया, उन्होंने कहा कि आप पुस्तक में देख लो, हालाँकि थोड़ा बहुत बताया था। सेक्शन बी है, चालीस पचास शब्दों में तीन चार लाइनों में आपको उत्तर देना है। देखो प्रश्न क्या है दसवां, why does the post master send money to Lencho, post master ने लेंचो को धन क्यों भेजा था? तो ये आपने ए लेटर टू गॉड कोई पाठ है उसको पढ़ा होगा, उसमें शायद सर ने कहा कि ये कोई एक किसान होता है और वो पोस्ट मास्टर को, भगवान को पत्र लिखता है कि मुझे पैसे दो, तो मतलब उस बंदे का भगवान पर विश्वास होता है। तो पोस्ट मास्टर ने सोचा कि इसका इतना विश्वास है, इसको पैसों की जरूरत है, इसको विश्वास को न तोड़ते हुए अपने कुछ पैसे भेज देते। तो उन्होंने अपने साथियों के साथ इकहत्तर साथियों से पैसे लेकर भेज दिया, ठीक है। ये अपनी किताब में देख लेना भाई, पहला ही पार्ट है शायद। ग्यारहवां, what happen to the house when the trees move out of it, तो ये द ट्रीज से लिया गया है। और फिर देखो बारहवां, why does Anil not hand the thief और द पुलिस, वाई क्यों डज द अनिल ने not hand the thief और द पुलिस को क्यों नहीं पकड़ा, थीफ स्टोरी से, ये चोर की कहानी से है, ठीक है।
Why does Mrs Hall find the scientist eccentric? सनकी कैसे पाया वैज्ञानिक को? ये फुटप्रिंट विदाउट फिट है, यानी बिना पद, बिना पैरों के पद चिन्ह, यानी उसमें वो वैज्ञानिक है वो एक ऐसा खोज कर लेता है जिससे शरीर उसको निगल लेने से, दवाई को निगल लेने से क्या होता है कि पारदर्शी हो जाता है, वो किसी को दिखाई नहीं देता। चौदह देखो, how does Bholi's teacher play an important role in changing the course of her life. Bholi के अध्यापक ने उसके जीवन में परिवर्तन का कैसा रोल निभाया, भोली पार्ट से। अब देखो ये अलग अलग है भाई, कुछ कुछ विद्यार्थियों के कोई पार्ट है, कुछ के कोई पार्ट है। देखो गवर्नमेंट ने कहा है, शिक्षा विभाग ने कहा है कि साठ प्रतिशत देना है, तो आ, आगे वाले हैं पीछे वाले हैं, ये अलग अलग अपने स्तर पर लोगों ने दे दिए हैं, जिलों ने समान परीक्षा व्यवस्था के तहत आधारित कर दिया है। अब देखो ये read the passage given below and answer the question that follow. Passage को पढ़िए और आप आंसर दीजिए। ये आपके पार्ट से लिया गया पैसेज है, ठीक है ना, आपके पार्ट से लिया गया पैसेज है, आप देख सकते हैं कि कौन से पार्ट से लिया गया था, बेकर और bread seller of those days, ठीक है। ये पैसेज पढ़ो और उसके बाद नीचे दिए गए प्रश्न है उनको उत्तर दीजिए कि व्हाट इज कबाई, कबाई क्या थे, who invite the comment is dressed like a peddler, ठीक है। नीचे फिर देखो सोलह नंबर, सोलह नंबर भी पैसेज दे रखा है। Read the passage given below and answer the question that follow. Passage पढ़िए और उत्तर दीजिए। ऑन वन संडे, ये भी आपकी किताब से लिया गया बच्चों, ठीक है ना, आपकी किताब से लिया गया है। और ये शायद वो नेकलेस वाले पार्ट से ऐसा ऐसा कोई पार्ट होगा। How was Ma'am Forster looking, कैसी दिखती थी। What did Ma'am Loisel decided, Loisel ने क्या किया था, ठीक है। तो ये आपका लेसन है, ठीक है, ये पैसेज है और ये आपका उत्तर है। अब देखो सत्रह नंबर क्या कहा गया, देखो read the stanza given below and answer the question that follow. Stanza को पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। Some say world will end in fire, कुछ लोग कहते हैं कि संसार का अंत आग से होगा, और सम से इन आइस, कुछ कहते हैं कि बर्फ से होगा। From what I have tasted of desire, मैंने तृष्णा का स्वाद लिया। I hold with those who favour fire, मैं उनके पक्ष में हूँ जो कहते हैं कि आग से इसका विनाश होगा। अब देखो प्रश्न दिए गए, what would the cause of the end world according the people, लेखक के अनुसार संसार का अंत कैसे होगा, तो आग से और फायर से होगा। Why does the poet think the reason to be fire, क्योंकि उसने डिजायर का किया था, तो आप ये उत्तर देख सकते हैं अपनी बुक के अंदर। अब देखो अठारह नंबर क्या है, read the stanza given below and answer the question that, नीचे वाला स्टेंजा स्टेंजा पढ़िए और उत्तर दीजिए कि he stalk in vivid stripes the few step of his cage on pad of velvet quiet in his quiet a tiger in the zoo, चिड़ियाघर में बाघ है, उस पोएम से ये लिया गया है। What is the tiger doing in this his cage, अपने पिंजरे में टाइगर क्या कर रहा है। What does the tiger in his cage long for, और इसकी इच्छा क्या है टाइगर की बाघ की। तो उस पोएम के आधार पर आप प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब देखो आगे जो आपके सेक्शन सी है उसमें थोड़े बड़े प्रश्न हैं। कैसे बड़े प्रश्न हैं देखिए आप। Answer the following question in hundred percent, सौ शब्दों में देना है। उन्नीस नंबर प्रश्न देखो, why was the young seagull afraid to fly and how did he get success. कि छोटा सीगुल है वो डर क्यों रहा था उठने से, how did he get success, उसने सफलता कैसे प्राप्त की। तो आप वो पार्ट से, फर्स्ट फ्लाइट पार्ट का पहला भाग है उसको पढ़कर आप इसका उत्तर दे सकते हैं, या फिर दूसरे भाग से how did the narrator experience when he flew aeroplane into storm, कि आप जो वर्णन करता है उसने हवाई जहाज को तूफान में उड़ाया था, उसके अनुभव का आपको वर्णन करना है जो ब्लैक एरोप्लेन से लिया हुआ है, ठीक है। एक ब्लैक एरोप्लेन उसके आगे आगे जाती है, तो किस प्रकार से उसके अनुभव थे ना, उसकी दिशा यंत्र है, अन्य यंत्र काम करने बंद गए थे, उसका टैंक है वो कम हो गया। तो इन दोनों में से कोई एक करना है प्यारे विद्यार्थियों। और का मतलब होता है अथवा, तो दोनों में या तो ये कर लो, ये नहीं आता तो ये कर लो, दोनों नहीं करने हैं। अब आप सोच रहे हैं हमारे सिलेबस में ये पार्ट कुछ है नहीं, भाई कोई बात नहीं है, ये पार्ट तो सभी के सिलेबस में होने चाहिए, आरंभिक पार्ट है। ये प्रश्न भी देखो, why does the Anne want to write diary, Annie diary क्यों लिखना चाहती थी, तो from the diary of Anne Frank से लिया गया पार्ट है। अगर ये नहीं आता तो आप ये लिख दीजिए, why was the inauguration ceremony the greatest occasion for the South Africa, यानी जो इनॉग्रेशन सेरेमनी है, शपथ समारोह है, वो साउथ अफ्रीका के लिए महान अवसर क्यों था, Nelson Mandela long walk to freedom वाले पार्ट से लिया गया है, ठीक है। ये भी आरंभिक पार्ट ही है। तो इन दोनों में से कोई एक आपको करना है और ये आप अपनी पुस्तक में देख लीजिए, कोई संजीव पासबुक एक्सीलेंट वगैरह। अब देखो इक्कीस नंबर प्रश्न, draw a character sketch of Maddie, Maddie का करेक्टर स्केच तैयार करो, या फिर what did Maddie think of Wanda, अगर वो नहीं, देखो ये हंड्रेड ट्रेसेस फर्स्ट से और ये सेकंड से, कुछ सिलेबस में ये दिया हुआ है, कुछ में ये दिया, हालांकि ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अंदर दोनों ही है। तो या तो मेडी का करेक्टर स्केच तैयार करो, या फिर बताओ कि मेडी है वो वांडा के बारे में क्या सोचती है, वांडा पेंट्रोस्की के बारे में। ये हो गया आपका। अब देखो प्रश्न नंबर बाईस, और प्रश्न नंबर बाईस में देखो, ये देखो दो प्रश्न दे रखे हैं। बाईस में क्या है, compare the contrast the character Think Tank and Noodle, the book that saved the earth से लिया गया। और अथवा में क्या दे रखा है, how did Ausable get rid of Max, किस प्रकार ने ओजवेल ने मैक्स की उस पहेली को सुलझाया। ये मिडनाइट विजिटर से है, किस पार्ट से लिया गया है, मिडनाइट विजिटर नाम का कोई पार्ट है आपका, ठीक है, उससे ये प्रश्न लिया गया है। ये देखो नीचे नाम भी दे रखा है, द मिडनाइट विजिटर। तो दोनों में से थिंक टैंक वाला और ये इनमें से दोनों में से कोई आप एक कर लीजिए। थिंक टैंक वाले में देखो क्या पूछे, थिंक टैंक और नूडल के आपको तुलना करनी है, ठीक है।
अब महत्वपूर्ण पार्ट आपका और आ गया, देखो डी वाला महत्वपूर्ण पार्ट है, बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। Imagine that you are Sidhu living at twenty Shastri Nagar Jaipur. आप सिद्धू है, कल्पना करो कि आप सिद्धू है और आप 20 नंबर गली या मोहल्ले में, शास्त्री नगर, शास्त्री नगर मोहल्ले का नाम है, गली या घर का नंबर 20 हो गया, जयपुर में रह रहे हैं। Write a letter to the editor, आपको एडिटर को, संपादक को पत्र लिखना, ऑफ लोकल न्यूज़पेपर, स्थानीय newspaper, on keeping Jaipur city clean, Jaipur शहर को साफ रखने के लिए। तो मान लो कोई भी न्यूज़पेपर जो जयपुर में चल रहा हो, Rajasthan पत्रिका, दैनिक भास्कर, दैनिक नवज्योति, कोई भी है, उसके संपादक को आप पत्र लिख रहे हैं। समस्या ये कि शहर साफ नहीं है और आप क्या करवाना चाहते हैं, शहर को साफ रखवाना चाहते हैं जयपुर को। या तो ये लिखो, अथवा और दे रखा है ना आपके नीचे, क्या दे रखा है, और, और का मतलब होता है नीचे वाला कर लो, ऊपर वाला नहीं तो आप नीचे वाला कर सकते हैं। नीचे वाला क्या, ईमेल है। Write an email to your friend, अपने दोस्त को एक ईमेल लिखो, requesting them to share the syllabus for all subject of your class, अपनी क्लास के संपूर्ण सब्जेक्ट को शेयर करते हुए, ठीक है। और ईमेल आईडी ये प्रयोग में लेनी है आपको, good scholar at Gmail dot com. कौन सी आईडी काम में लेनी है, good scholar at Gmail dot com. Email तो ये लिखनी है, लेकिन आईडी ये काम में लेनी है। तो आप जो लगाते ना टू लगाकर, तो उसके आगे ये आईडी लगा देना। उसके बाद देखो चौबीस नंबर प्रश्न क्या कहा गया है, Write a story using the outline given below, outline दी गई है उसके आधार पर कहानी लिखो। Assign suitable title and moral to, title भी लगाना है और मॉरल भी डालना है। देखो a bee fall into water drowns dove in the tree. अब आप ये शब्द आपको यूज करने हैं, तो आपको पता है ये कौन सी है, बी वाली है और डव भी दे रखा है, तो bee and a dove, bee and a, bee and a dove. Bee माने होती है मधुमक्खी और डव माने होती है बतख, मधुमक्खी और बतख, ठीक है। तो देखो किस प्रकार से एक बार क्या होता है कि मधुमक्खी पानी में गिर जाती है तो बतख है ना वो उसको बचाती है, और जब बतख को मारने के लिए, अच्छा बतख नहीं है भाई, डव माने होता है आपका पाख्ता, पाख्ता, डव माने क्या होता है, पाख्ता होता है भाई, बतख नहीं है। डव माने क्या होता है, डंक माने बतख होती है। तो बी माने मधुमक्खी और डव माने पाख्ता। पाख्ता जैसे कुछ क्षेत्रों में कमेड़ी वगैरह, कबूतर जैसी होती है ना, कमेड़ी कहा गया, अपने जैसे Rajasthan में इसे कमेड़ी कहा जाता है। तो एक मधुमक्खी और एक कमेड़ी होती है, ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे मधुमक्खी पानी में गिर जाती है तो ऊपर जो या पाख्ता आपका बैठा है वह क्या करता है, एक पेड़ से पत्ता गिराता है, उस पत्ते पर मधुमक्खी मधुमक्खी बैठती है और फिर जैसे उसके पंख सूख जाते हैं ये आकाश में उड़ जाती है। अब एक दिन क्या होता है कि पाख्ता आपका बैठा हुआ होता है और कोई शिकारी शिकार करने के लिए आता है और जैसे ही पाखते पर निशाना साधता है तो मधुमक्खी उसको खा जाती है। किसको? उस शिकारी के हाथ को खा जाती है, तो निशाना चूक जाता है और पाखता उड़ जाता है। ये है ए बी एंड ए डव वाली कहानी लिखनी है। अगर ये आपको नहीं आती है तो अथवा में क्या देखा ले रखा है, देखो a story using the outline given below assign a stable. दूसरी एक कहानी है, ये देखिए आप क्या है, a shepherd graze sheep thinks of mischief cries wolf wolf, यानी वो भेड़िए वाली कहानी है, एक गडरिया और भेड़िया, a shepherd and a wolf, गडरिया और भेड़िया वाली कहानी है, ठीक है। उसमें गडरिया क्या है कि बिना मतलब का चिल्लाता है भेड़िया भेड़िया, तो लोग भाग कर आते हैं छुड़ाने के लिए, लेकिन वो दो तीन बार करता है तो लोगों ने सोचा मजाक है, एक दिन सच में आ जाता है। तो ये तो आपने कहानी पढ़ी है प्यारे बच्चों, तो कोई दिक्कत तो आपके मेरे ख्याल में आएगी नहीं। अब देखो ये write a paragraph on the given usual, आप ये पैराग्राफ देखिए, ठीक है, पैराग्राफ लिखिए विजुअल देखकर। अब विजुअल देखकर तो भाई आइडिया लगा ही सकते हैं आप। ये देखो पढ़ने की बातें हो रही है तो ऑनलाइन स्टडी की बात हो रही है, किसकी हो रही है? ऑनलाइन स्टडी की बातें हो रही है। अब इसके अथवा में भी आएगा, अथवा में यहाँ भी विजुअल एड दे रखा है, विजुअल एड पर पैराग्राफ लिखना है आपको, निबंध लिखना है। ये देखो ये है। अब ये क्या कर रहे हैं बच्चों, आपको पता है क्या? ये पौधे लगा रहे हैं, ठीक है ना, क्या लगा रहे हैं? पौधे। ये देखो पौधे में पानी दे रहे हैं, तो इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज, पेड़ों का महत्व कर सकते हैं आप, या ग्रोइंग प्लांट्स करके आप आर्टिकल तैयार कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका ये मॉडल पत्र था, सब्जेक्ट आपका था इंग्लिश। आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करें, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके ऑल बटन क्लिक करके अन्य साथियों के साथ शेयर भी कर दीजिए। प्यारे विद्यार्थियों, अन्य कक्षाओं के अन्य विषयों के मॉडल प्रश्न पत्र है वो भी अपलोड कर दिए जाएंगे और 10वीं क्लास के सभी मॉडल प्रश्न पत्र है वो अपलोड कर दिए जाएंगे। सभी प्रश्न पत्र आपके अर्द्धवार्षिक में ये फायदा हो सकता है। प्यारे विद्यार्थियों, अगले पेपर में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।